हलो फ्रिंट, वैलकन टू माई चैनल, मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्ट अमित कुमा सिंग, आज मैं आपको एक बैंकिंग एन फैनेंसेल सेक्टर की नंबर वन कमपनी बताऊंगा, निफ्टी 50 के स्टॉक बताऊंगा, जिसमें आप सभी लोग को पैसा लगाना ही चाहिए इस कमपनी भाई अच्छा खासा करेक्शन हो चुका है, तो आप लोग पैसा लगाएगा, और भाईया जो भी पैसा लगाएगा, ओर लॉंग टरम की लगाएगा, इस कमपनी में आप लोग मन्तली बेस आईपी कर सकते हो, लमसम भी पैसा लगा सकते हो, यही सब मौका होता पैसा लगाने का तो आप लोल में खरदारी करते रहिए क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएंगे तो आपका पैसा बनेगा ही लॉंग टर्म में एक एक शेयर खरीद के भी आप बहुँ बड़ा वेल्थ क्रियेट कर सकते हूँ इस समय आप लोग आलतु फालतु कंपनी में भू सबसे पहले मैं इसका ये टुजल डेख लेता हूँ और आप लोग भी किसी भी कंपनी में पोजिशन बनाने से पहले एक उसका फानेसल कंडिशन के बारे पता करें कंपनी के धंदी के बारे पता करें अगर वै उस कंपनी का धंदा अच्छा है बिजनेस मॉडल बढ़िया उनकी पोटक्ट एची है, उनकी सर्वीसेश एची तभी जा कि यmetro कमपनी अच्छे रिजल्ट पेस करती है और भाई जब कोई कंपनी लागतार अच्छा रिजल्ट पेस करती है तो ही भाई लॉद लोग्टर में आपको बढ़ा wealth ग्रेंट करके दे सकता है और इसी टैफ पी कंपनी में आपको कंपाउंडी का फैदा मिलेगा आप लोग भाई का लॉंग टरम के लिए पोटफोली बना रहे हो तो ऐसे स्टॉक में पैसा लगाओ जिसमें आप अरों को कंपाउंडी का फैदा मिले तो देखो नेट सेल टरन वर मार्च 15 में था वो 48,469.90 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देखला भाई 99,972.05 हो चुका है तो गहीं से तो बहुत ही बढ़े आसका नेट सेल टरन वर है यर टियर वाई और 48,469 से 99,972 हो चुका है और किसी भी यर में कांबिनीर है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात होती है बाई पोजिटीव बात होती है टोटल इंकम देखलो टोटल इंकम भी इसका सांदार है यर टियर वाई मार्च 50 में टोटल इंकम था वो 57,446.26 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देखलो भाई एक लाग 16,577.94 हो चुका है तो बहुत ही बढ़े है इसका टोटल इंकम है यर टियर वाई शनतामन 1466 से एक लाग 16,597 हो चुका है और ये भी किसी भ कम नहीं रहा तो भाईया मुझे इसका नेट सेल टोटल इंकम यर टियर बहुत अच्छे दिखाए दे रहा है आप खुद भी यहां पर देख सकते हो भाई कहीं से कोई दिक्कत नहीं है ऑपरेटिंग फ्रॉफिट देखलो ऑपरेटिंग फ्रॉफिट वे इसका सांदार य हो चुका है तो देख सकतों पहुत बढ़े आपरेटिंग फ्रॉफिट है यह टियर बैज 9,005 से 15,713 हो चुका है अविट्टा देखलो भाई अविट्टा भी इसका सांदार यह टियर बैज मार्च 50 में जो एविट्टा था वो 44,135.01 था मार्च 15 में और मार्च 90 में दे हो चुका है तो देख सकतों पहुत बढ़े आपरेटिंग फ्रॉफिट एविट्टा यह टियर बैज 44,135 से 19,618 हो चुका है और किसी भी इयर में कंपनी रहे जो कि एक पहुत अच्छी बात होती है तो भी यह मुझे इसका ऑपरेटिंग फ्रॉफिट एविट्टा यह ट दिखाईते रहे हैं ऐसी फैंसेल प्रॉफिट्ट वाली कंपनी में अगर आप पैसा लगाते हो भई तो आपका पैसा बने गई तो आप लोग इस कंपनी में दिल खोल के पैसा लगाईए निप्टि 50 का स्टाक है कौईटी कंपनी है नंबर वन कंपनी है करोना बारेस के व मौका होता है पैसा लगाने का कौईटी कंपनी में प्रॉफिट एंड लॉस फॉदियर वेस का सांधार है ये टियर वाइज मार्च 15 में प्रॉफिट एंड लॉस फॉदियर था वो 10,215.92 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देख लो 21,078.17 हो चुका है तो देख से तो इसी भी इयर में कंपनीर है जो कि एक पहुत ही अच्छी बात होती है बाइज वाइज बात होती है रिपोर्टेट पाड देख लो रिपोर्टेट पाड वे इसका सांधार है ये टियर वाइज मार्च 15 में जो पाड़ था वो 10,215.92 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देख आप सभी लोग इस कंपनी में देख लो इसका ये टियर वाइज चालिज से शांधार हो चुका है और किसी भी इयर में कंपनीर है तो भी यह मुझे इसका ये टिजल पहुत ही अच्छे दिखाए दे रहे हैं तो आप सभी लोग इस कंपनीर है दिल खोल के पैसा लगा निप्टी फिप्टी का स्टॉक है बहुत बड़ी ग्रूप से ये कंपनी आती है आप लोगर 20-30 साल के लिए फोट्फोलिय बना रहे है तो इस कंपनी को जगा देना क्वाइटी कंपनी का भाई सेर खेद होगे तो कभी भी कोई दिक्कत होने वाल जितना समय आप लोग आलतू-फालतू कंपनी वरवाद करते हो उससे अच्छा है कि क्वालिटी कंपनी पैसा लगा करें के कम से कम साल में 20-25%-30% रुटन मिलेगा HDFC बैंक लिम्टेड अब तक किस टाइब से टन बना के दे चुका है वो मैं आप लोग को दिखायता हूँ तो देखो वाई ये कंपनी पिछले 10 सालों में बहुत ही अच्छा टन बना की दिया है वेल्थ क्रियेट करके दिया है जबकि ये लाज़कर कंपनी है वाई तो देखो 10 साल में आने है वो 507.19 परसेट आने है सेसे को डाने है वो 111.11 परसेट आने है इस समय वाई करोना वाईस के वज़े से HDFC बैंक में अच्छा खासा करेक्शन हो चुका है और भी कई सारी क्वाईटी कंपनी है जिसमें अच्छा खासा करेक्शन हो चुका है रिलाइंस इंडेस्ट्री भी अपने हाई से काफी नीची आ चुका है बजाजस फैनेंस और भी कई सारी कंपनी है तो आप लोग इन कंपनी हो में लोले में पैसा लगाते जाओ यही सब कंपनी भाई फिर से आपको रिटर्न बना के देगा और सबसे बड़ी बाद HDFC बैंक, रिलाइंस इंडेस्ट्री, बजाजस फैनेंस, बर्जर पेंट, आईजी एल, रिलेक्स ओ फूट बियर यही सब कंपनी भाई अगर आप पैसा लगाते हो, तो आपका लॉंग टर्न में पैसा बने गई, और सबसे बड़ी बाद, इन कंपनीों में आपका पैसा सेफ रहेगा तो पैसा लगाईए, लोले में खरदारी करते रहेए, यही सब मौका उता होई पैसा लगाने का दरोगे तो पैसा कभी नहीं बनेगा, इससे पहले भी कई वार मार्केट गिर चुका है, और आगे भी गिरेगा जुनोंने 2017-2018 में पैसा लगाया, वो पैसा बना रहे है न, और जो बेच के निकल गए, वो तो मार्केट से भाग गए मैं क्यों बोलता हूँ कि आप लोग क्वार्टी कंपनियें पैसा लगाये, बढ़ियां कंपनियें पैसा लगाये, बैलेंस रीड देख के पैसा लगाये, मुझे पता है भाई, आलतुफालतु कंपनियें पैसा नहीं बनता है, सिफ तेजी के मार्केट नहीं पैसा बनता है लेकिन जो quality company हो वो आपको हरमेशा return बना के देगा तो आप लोग इन company हो पैसा लगाते रहिए एक-एक share दो-दो सेकर खरीते रहिए आप लोग भाई business को judge करो ना कि share market को मैं भाई आप business में पैसा लगाता हूँ करोना वायस के बज़ए से lexo footwear का दुकान बंद नहीं हो जाएगा budget paint का दुकान बंद नहीं हो जाएगा IGL का दुकान बंद नहीं हो जाएगा इस बात को आप लोग समझेए मैं पहले भी कई वार आप लोग को बोल चुका हूँ 99% जो retail investor है वो क्या करते हैं पहले से पैसा नहीं लगा कर लगते है जब वो stock चलने लगता है दौरने लगता है तब जाके पैसे लगाते हैं कूद कूद के पैसे लगाते हैं यही HDFC bank का share एक डेर साल में 2,000 कभी हो जाएगा budget finance का share एक डेर साल में 10,000 कभी हो जाएगा तो आप लोग फिर उपर के price में खर दोगे मैं तो भाईया पहले से पैसा लगा रखता हूँ और सिर्फ और सिर्फ quality कमने पैसा लगाईए बढ़िया से भाई अगर आप portfolio बनाओंगे तो आपका पैसा बने गई आज सुबह सुबह मेरे पास एक call आया था उनका portfolio 85,000 रुपया का था उनके portfolio में 50,000 रुपया का black rose का share था अर्मान financial का 20,000 रुपया का था तो बताओ भाई पैसा कैसे बनेगा आप लोग बढ़िया कमपनी पहले पैसा नहीं लगा रहे हो और जो छोटी company उसमें पैसा लगा रहे हो तो आपका पैसा थो डूबे कहीं एक डेर लाग का portfolio में black rose का share होने ही नहीं चाहिए अर्मान फैसे का share होने ही नहीं चाहिए मैं बोलाओ तीन रुपया लगाने के लिए आप लोग 50 रुपया black rose में लगा दियो तो उल्टा फुल्टा भाई आप लोग पोट्फोलियो बनाते हो एक दो साल में कड़ोपती बनने का सपना देखते हो तो भाई यह सपना को कई पूरा नहीं हो सकता पहले आप बनिया company पैसे लगा उसके बाद आप लो ब्लैक रोज खरीना अर्मान फैसे खरीना क्रेडिट एक्सिस ग्राम इन खरीना तीन साल में देखलो तीन साल में 57.76 परसेट आने सेंसर कोड़ा ने 24.43 परसेट आने वन येर में देखलो वन येर में 3.44 परसेट आने सेंसर कोड़ा ने माइनस 1.84 परसेट आने ये तुटेट में देखलो, ये तुटेट में माइनस 13.48 पसेट आने, सेंसर गड़ाने माइनस 12.74 पसेट आने, वन मंत में देखलो, वन मंत में माइनस 11.41 पसेट आने, सेंसर गड़ाने माइनस 12.49 पसेट आने, वन बीक में देखलो, वन बीक में माइनस 6.94 पसेट आने, सें मैं पॉर्टफोलियो में HDFC बैंक को जगा दो HDFC लिम्टिट को जगा दो HDFC MC को जगा दो मैं खुद भी HDFC MC में मंतली SIP करता हूँ एक बार मैं फिर से आप लोग को बोलना चाहता हूँ इस ग्रूप की जितने भी लिष्टेट कंपनी वैं उसमें से सबसे ज़्यादर रिटन बना के देगा वह HDFC MC लिटन बना के देगा ये बाते मैं पहले भी कई बार बोल चुका हूँ कुछ दिन पहले भाई मैं पेड से बहुत स्टार्ट किया हूँ जिनको भी पोर्टफोलियो क्रियेट करवाना है वो मुझसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं मैं यहाँ पे कॉंटेक्ट नमबर दी रख टेलिग्राम जॉइन करना चाहते हैं तो टेलिग्राम भी जॉइन कर सकते हैं मैं कोसिस करूंगा आपको अच्छा से अच्छा पोर्टफोलियो बना के देने का कॉंटेक्ट कीजिए मुझसे पेड सर्विस चाहिए तो कंपनी फ्रेंट यहाँ पर्संदीदिद्य पस्टोक में सामील है तो आप लोग इस पैसा लगाना इस से वह अच्छा खासा है करेksन हो चुके हैं मुचल फंड के पास होल्डिंग ही एचाडि अपक सिब्राइटी Insurance Company के पाँ जो holding है HDFC bank में 2.97% Non-investor के पाँ जो holding है HDFC bank में 14.83% कोई भी share HDFC bank का place दिये जो कि एक बहुत अच्छी बात है HDFC bank में HDFC limited का जो holding है 15% आप लो भाई HDFC limited में पैसा लगा सकते हूँ Individual investor के पाँ जो holding है HDFC bank में 11.15% well listen में मैं आपको दिखाद रहाऊ HDFC bank का peer ratio HDFC bank का 24.66 का peer ratio price to book value HDFC bank का 3.80 का price to book value dividend yield देख लो भाई बहुत ही बढ़ी है 0.88% का है तो भाई है यह company dividend बहुत ही अच्छा देती है और वही देख लो 15.41% का है जो कि फ्रेंड बहुत ही बढ़ी है ROA जो latest है वो 1.81% का है net NPA to book value HDFC bank का 2.73 का है जो कि फ्रेंड बहुत ही बढ़ी है valuation देख सेते हो fair बता रहा है तो भाई है अभी यह stock fair वो इसमें पर trade कर रहा है तो आप लोग पैसा लगाईएगा quality company है number one company nifty 50 का stock है और भाई है इस समय अच्छा खासा करेक्शन हो चुका है तो आप लोग पैसा लगाईएगा और HDFC limited भी पैसा लाएगा वह भी बहुत यची company है HDFC bank का attractive जो प्राइस होगा वह 521 से 894 की बीच attractive प्राइस होगा quality मैं आपको दिखाता हूँ HDFC bank का excellent बता रहा है वह नेट interest income growth है फाइव एर का वह 20.67% का है बजास finance का वह 50% का है आप चाहो तो बजास finance में पैसा लगा सकते हो मैं भाईया बजास finance में मंतिली SIP करता हूँ आप लोग को पता होगा बजास finance में अच्छा का सा करेक्शन भी हो चुका है तो आप लोग बजास finance में पैसा लाएगा वह एक pure multi वैस्टों का बाई जिसमें आपका पैसा बने ग परसिंक है जो कि फ्रेंड बहुत ही बढ़ी है एक बात और यह बताना चाहता हूँ जिस भी बैंक या NBC कंपनी का gross NPA, net NPA, 6% से जादा हो आप लोग इस कंपनी में भूल करें पैसा मत लगाना वरना आपको कभी पैसा बने गा ही नहीं अगर फ्रेंड मेरी वीडियो अच् लोग टर्न में वैल्ध क्रिेट कर सकते हैं, धन्यवाद, कुछ दिन पहले मैं Paid से स्टार्ट किया हूँ जिनको भी पोटफोलियो create करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं यहां पे contact number दी रखा हूँ, टेलिगराम जयान करना चाहते हैं, तो टेलिगराम भी जोइन कर सकते हैं मैं कोशिस करूँगा बाई आपको अच्छा से अच्छा पोटफोलिय बना के देने का कॉंट्रेट कीजिए मुझसे पेड सर्विस चाहिए तो